Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं एक्सप्लेन करूंगी children of lesser god का episode number three and four. So let's get into the story of the series. जुहुन को सांगू ने किडनैप किया था और जुहुन ये याद करके डर जाती है। पुलिस को पता चलता है कि जिन दो लड़कियों का खून जुहुन के कपड़ों पर मिला था उनमें से एक लड़की जिंदा हो सकती है, पर उसका बहुत खून बह चुका था, इसलिए उसे वक्त पर ट्रीटमेंट नहीं मिला तो वो मर सकती है। उस लड़की को भी सांगू ने किडनैप किया था और वो सांगू से मदद मांगती है, पर सांगू उसे भी मारना चाहता था। डैन अपने डैड को बताती है कि उसने दो साल पहले किसी को मरते देखा था, पर डैन उसे बचा नहीं पाई। डैन का मतलब जेन की बहन से था। डैन कहती है कि उसे एक आदमी ने बताया था कि उसके हाथ में जो बेल है उसमें ताकत है। डैन के डैड डैन पर नाराज होते हैं। वो नहीं चाहते थे कि इस बेल की वजह से डैन को कोई परेशानी हो। जेन एक स्टॉल पर जाता है जहां उसे अपनी बहन की स्पिरिट दिखने लगती है। जेन की बहन की स्पिरिट कहती है कि जेन को अपनी बहन की फिक्र थी तो उसे अपनी बहन का ख्याल रखना चाहिए। जेन अपनी बहन से माफी मांगता है कि वो उसे बचा नहीं पाया और जेन की बहन की स्पिरिट वहां से चली जाती है। जेन उसे रोकने जाता है पर तभी वो स्टॉल की मालकिन से टकरा जाता है। पुलिस उस गायब हुई लड़की के बारे में पता लगाने की कोशिश करती है। जब डैन को जेन मिलता है, जेन डैन की मदद करने के लिए कहता है। डैन पूछती है कि क्या उसे डैन की बात पर विश्वास है, जिसपे जेन कहता है नहीं, पर वो इसका पता लगाना चाहता है। और जेन और डैन उस लड़की के घर चले जाते हैं। डैन बताती है कि ट्यूशन जाते वक्त वो लड़की किडनैप हो गई थी। उस लड़की पर कर्ज था और उसके पेरेंट्स का भी डिवोर्स हो चुका था। जेन उस लड़की की डायरी पढ़ने लगता है, जिससे जेन को पता चलता है कि वो लड़की डिप्रेशन में जाने लगी थी, पर अचानक वो खुश रहने लगी थी। जेन कहता है कि उन्हें पता लगाना होगा कि वो लड़की अचानक खुश कैसे रहने लगी, क्योंकि पुलिस को बताया गया था कि उस लड़की का कोई भी बॉयफ्रेंड नहीं था। तभी जेन और डैन को ह्योंग और उसका कलीग मिलते हैं। वो एक आदमी के पास जाते हैं। उन्हें शक था कि वो आदमी उस लड़की को घर के बाहर देखता था। ह्योंग और उसका कलीग उस आदमी को पकड़ने लगते हैं, पर जेन कहता है कि वो उसे छोड़ दे, वो उस लड़की को किडनैप नहीं कर सकता, क्योंकि जेन को उस आदमी के घर के लेटर्स में से एक रिपोर्ट मिली थी जिसमें लिखा था कि उस आदमी का दिमाग एक बच्चे जैसा है, इसलिए जेन ने कहा था कि वो आदमी उस लड़की को किडनैप नहीं कर सकता। डैन उस आदमी से पूछती है कि क्या उसने किसी आदमी को एक लड़की को किडनैप करते हुए देखा था। इससे उस आदमी को परेशानी होने लगती है और डैन वहां से जाने लगती है। तभी वो आदमी कहता है कि उसने एक आदमी को देखा था और उसने ही उस लड़की को किडनैप किया था और वो लोग वहां से चले जाते हैं। जेन कहता है कि वो लड़की डिप्रेस होती जा रही थी, जिसपे वही आदमी जो जेन के साथ था वो कहता है कि ऐसे में उस लड़की को किसी स्पिरिट से मदद लेनी चाहिए थी। जेन डैन से कहता है कि वो पता करे कि गायब हुई लड़कियां किसी चर्च जाती थी। जब डैन को पता चलता है कि गायब हुई लड़कियां एक ही चर्च जाती थी और जेन और डैन उसी चर्च चले जाते हैं। डैन फादर से पूछती है कि क्या वो गायब हुई लड़कियों के बारे में बता सकते हैं, जिसपे फादर कहते हैं कि वहाँ काफी लोग आते हैं इसलिए उन्हें नहीं पता। तभी फादर डैन के हाथ की बेल देखते हैं। फादर बताते हैं कि फादर बनने से पहले उन्हें भी कई स्पिरिट्स ने पजेस कर लिया था, पर गॉड ने उन्हें बचाया और अब वो स्पिरिट उन्हें पजेस नहीं कर सकती। डैन वहाँ से जाने लगती है जब उसे एक आदमी दिखता है जो सांगू जैसा लग रहा था। जेन एक गाड़ी को जाते हुए देखता है और वो चर्च के एक आदमी से उस गाड़ी के बारे में पूछता है, जिसपे वो आदमी बताता है कि वो गाड़ी दूर रहने वाले लोगों को लाती है। तभी डैन वहां आ जाती है। डैन उस गाड़ी के ड्राइवर के बारे में पूछती है, जिसपे वो आदमी बताता है कि वो एक बेघर था जो चर्च के पास रहता था और उसे चर्च ने काम दे दिया। वो आदमी बताता है कि उस ड्राइवर के फेस पर इंजरी के दाग हैं, जिससे जेन और डैन को लगता है कि वो सांगू है, और वो सांगू का पीछा करने लगते हैं। पर जब वो उस गाड़ी के ड्राइवर को देखते हैं, तब उन्हें पता चलता है कि वो सांगू नहीं था। जुहुन को पता चलता है कि पुलिस सांगू को ढूंढ रही थी और वो डैन को बुलाने को कहती है। डैन और जेन जुहुन से मिलने जाते हैं। जब जुहुन बताती है कि उसे सांगू ने किडनैप किया था, जुहुन बताती है कि वो अपने बॉयफ्रेंड को पसंद नहीं करती थी क्योंकि उसका बॉयफ्रेंड जुहुन के पैसे चाहता था, इसलिए जुहुन ने वहाँ आग लगाई और वहाँ से भाग गई, जिससे इल्जाम जुहुन के बॉयफ्रेंड पर लगे। पर भागने के बाद जुहुन को सांगू ने किडनैप कर लिया था। डैन और जेन जुहुन से उन बाकी लड़कियों के बारे में पूछते हैं, जिसपे जुहुन कहती है कि जुहुन और वो लड़की भागने वाले थे, पर सांगू ने उस लड़की को पकड़ लिया था और उस लड़की को चाकू मारा था, पर उस लड़की ने जुहुन से भाग जाने को कहा था, इसीलिए जुहुन वहां से भाग आई थी। जेन और डैन जुहुन से असलियत पूछते हैं क्योंकि उन्हें जुहुन की बात पर विश्वास नहीं था। डैन जुहुन से बताने को कहती है। डैन और जेन को सांगू का पता चल गया था और डैन हेयोंग को ये बता देती है। डैन जेन से जाने को कहती है और कहती है कि वो जेन के पीछे आ रही है, पर डैन जेन के साथ नहीं जाती। जेन जुहुन की बताई हुई जगह पर चला जाता है जहां उसे वो लड़की मिलती है जो गायब थी, वो जिंदा थी। जेन सांगू को ढूंढने लगता है पर सांगू वहां नहीं मिलता। डैन उस गायब हुई लड़की के घर आ गई थी। डैन वहां सांगू को ढूंढती है। डैन वहां रखी एक लाइट जला देती है जो वैसी ही थी जैसी उसने अपने विजन में देखी थी जब डैन ने जेन को खुद को मारते हुए देखा था। जेन डैन को बताता है कि उसे वो गायब हुई लड़की मिल गई है। तभी सांगू डैन को पीछे से मारता है। जेन को पता चल जाता है कि डैन मुसीबत में है और वो ह्योंग को डैन को ट्रैक करने को कहता है। सांगू ने डैन को बांध दिया था और वो डैन को बेओल कहकर बुलाने लगता है। सांगू को याद आता है कि कैसे उसे मारा जाता था। सांगू कहता है कि वो डैन को बचा लेगा। तभी वहाँ जेन आ जाता है। सांगू खुद को बचाने की कोशिश करता है और वहाँ रखी गन उठा लेता है। जेन सांगू को रोकने की कोशिश करता है और गोली उस फांसी पर चला देता है जिससे डैन की जान बच जाती है। जेन सांगू को पकड़ लेता है और सांगू के सामने गन कर देता है। डैन जेन से सांगू को न मारने को कहती है। तभी वहाँ हेयोंग और बाकी पुलिस आ जाती है। जेन पुलिस से कहता है कि वो सांगू से अपनी बहन के बारे में पूछना चाहता है, वरना जेन सांगू को और खुद को मार देगा। तभी सांगू और जेन में फाइट होने लगती है। जेन से गोली चल जाती है और ये गोली डैन को लग गई थी। पुलिस सांगू को पकड़ लेती है और डैन को हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहां पता चलता है कि गोली डैन को छू कर निकल गई थी। तभी वहां डैन के डैड आ जाते हैं और जेन वहां से चला जाता है। पुलिस सांगू को पुलिस स्टेशन लाती है, जहां जेन सांगू से पूछता है कि उसने जेन की बहन को क्यों मारा। जहां जेन को पता चलता है कि सांगू को ऐसा करने के लिए किसी ने कहा था। जेन सांगू से उस बारे में पूछता है पर सांगू कुछ नहीं बताता। डैन पुलिस स्टेशन आ जाती है। जब जेन और डैन को पता चलता है कि सांगू को प्रोसिक्यूशन के लिए ले जाया गया है। ह्योंग जुहुन से पूछता है कि क्या उस गायब हुई लड़की को जुहुन ने मारा था, जिसपे जुहुन कहती है कि नहीं, उसे सांगू ने मारा था। जेन और डैन सांगू का पीछा करते हैं। सांगू बचने के लिए पुलिस वालों को मारने लगता है। तभी सांगू का पीछा कर रही बाकी पुलिस और जेन भी वहां आ जाते हैं। पुलिस सांगू पर गोली चला देती है। जेन सांगू से उसकी बहन के बारे में पूछता है, पर सांगू डैन से सांगू का नाम पूछता है और डैन को याद आता है कि सांगू उसका दोस्त था और वो उसका नाम बता देती है। सांगू डैन से कहता है कि उसका एक और दोस्त उसका वेट कर रहा होगा और सांगू मर जाता है। जुहुन को छोड़ दिया जाता है क्योंकि उसने कहा था कि उस लड़की को सांगू ने मारा है और जू जुहुन को बताता है कि जुहुन पर लगे इल्जाम हटा दिए गए हैं और उसके कपड़ों पर लगे खून को भी सबूत नहीं माना जाएगा। जुहुन जू से सांगू के बारे में पूछती है, जिसपे जू बताता है कि सांगू मर चुका है और जू रोने लगता है। जैन पुलिस वालों से कहता है कि सांगू ने पुलिस पर गोली नहीं चलाई, तो पुलिस ने सांगू को क्यों मारा, जिसपे एक पुलिस वाला गन चला देता है, जिससे ये साबित हो कि सांगू ने पुलिस पर गोली चलाई थी और बचने के लिए पुलिस ने सांगू को मार दिया। डैन को विजन आता है जिसमें वो जैन की बहन को देखती है और उसे एक ड्राइंग दिखती है। जैन और डैन जैन के घर जाते हैं। जैन अपनी बहन की मौत के बाद से वहां नहीं गया था, जहां जैन अपनी बहन को दी हुई एक बुक ढूंढता है जिसमें उसने ड्राइंग देखी थी, पर वो बुक वहां से गायब थी। जैन अपनी बहन की फ्रेंड से पूछने जाता है, जहां उसे पता चलता है कि जैन की बहन किसी लड़की को ढूंढ रही थी और वो लड़की डैन थी, पर जैन को इस बारे में पता नहीं था। जैन पता लगाने की कोशिश करता है कि सांगू से एक किसने करवाया। तभी जैन को पता चलता है कि पुलिस ने सांगू के साथ डील की थी, इसलिए सांगू को छोड़ दिया गया था। तभी वहां डैन आ जाती है। वो जैन को एक फुटेज दिखाती है जिसमें सांगू के मुंह में की थी। तभी डैन को पता चलता है कि पुलिस सांगू का केस बंद कर रही है और डैन और जैन पुलिस स्टेशन जाते हैं। जैन पुलिस को बताता है कि पुलिस में कोई है जिसने सांगू की मदद की थी, जिससे वो भाग पाया। डैन कहती है कि उस गायब हुई लड़की से पूछताछ के बिना सांगू का केस कैसे क्लोज हो सकता है, जिस पे डैन को पता चलता है कि उस लड़की ने बताया था कि उसे चाकू सांगू ने मारा था और पुलिस जैन पर ही सांगू को मारने का इल्जाम लगाने लगती है और जैन नाराज होकर वहां से चला जाता है और पुलिस सांगू का केस बंद कर देती है। जू जुहुन से पूछता है कि क्या उस लड़की को जुहुन ने मारा था, जिसपे जुहुन कहती है कि हाँ, पर जू ने सांगू को उस लड़की को मारने का गुनहगार बताया था। तभी वहां जैन और डैन आ जाते हैं और जुहुन वहां से चली जाती है। जैन जू से पूछता है कि उसने जुहुन के कपड़ों पर मिले खून को सबूत की तरह क्यों नहीं दिखाया, जिसपे जू कहता है कि उन्हें जुहुन को गुनहगार साबित करना है तो उन्हें और सबूत लाने होंगे और जैन वहां से चला जाता है। जू डैन से पूछता है कि सांगू ने डैन से क्या कहा था, जिसपे डैन कहती है कि सांगू ने उसे किसी को याद रखने को कहा था, पर डैन को उसका नाम याद नहीं था और डैन वहां से चली जाती है। जैन ने पुलिस वापस ज्वाइन कर ली थी। डैन को पता चलता है कि सांगू का सामान जलाया जा रहा है और डैन और जैन सांगू का सामान देखने जाते हैं, जहां जैन को उसकी बहन की बुक मिलती है जिसमें लिखा था कि जैन की बहन ने बेओल को ढूंढ लिया है। उसमें सांगू और डैन के बचपन के एक और दोस्त का नाम भी था और उसमें एक चिट थी जिसमें डैन को ढूंढने वाले को इनाम देने के बारे में लिखा था। ये तब की थी जब डैन गुम हो गई थी। डैन कहती है कि ये तो वो है। जैन डैन से पूछता है कि क्या वो गुम हो गई थी, जिस पर डैन कहती है कि उसे याद नहीं है। डैन इस बारे में अपने डैड से पूछती है, पर डैन के डैड बताते हैं कि उसके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ था। जुहुन के डैड फादर और एक पॉलिटिशियन से मिलते हैं जिससे वो जुहुन को बचा सकें, पर उन्हें डर था कि कहीं उनके पास्ट के बारे में किसी को पता न चल जाए। जैन और डैन डैन के बचपन के बारे में पता करने जाते हैं, जहां उन्हें पता चलता है कि डैन को एक औरत ने पाला था और जैन उसका एड्रेस ले लेता है और डैन और जैन वहां चले जाते हैं। जैन वहां के लोगों से उस लेडी के बारे में पूछता है जिसने डैन को पाला था। जब वहां के लोग बताते हैं कि वो लेडी किसी के साथ भाग गई थी और उसकी कोई बेटी नहीं थी, वो लोग जैन को उस लेडी का घर बता देते हैं। जैन और डैन उस घर में जाते हैं। जब जैन कहता है कि उन्हें उन लोगों में कुछ अजीब लगा और जैन और डैन वहां के घरों को तलाशने लगते हैं क्योंकि वो खाली थे, पर उन्हें कुछ पता नहीं चलता।
जेन और डैन एक रूम ले लेते हैं जहां उन्हें एक लेडी मिलती है जो डैन को देखकर कहती है कि वो इतने वक्त से कहाँ थी। तभी उस लेडी का बेटा आ जाता है और वो कहता है कि उसकी मॉम को भूलने की बीमारी है और वो जेन और डैन को रूम दे देता है। जेन और डैन दोबारा उसी लेडी से मिलते हैं जब वो लेडी बताती है कि उन लोगों ने स्पिरिट्स का उल्लंघन किया था। उस लेडी ने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की पर वो सब मर गए। वो उन्हें डैन के बचपन के बारे में बताती है कि डैन की दादी एक शमन थी, पर तभी उसका बेटा और बाकी लोग आ जाते हैं। उस लेडी का बेटा जेन और डैन को वहां से जाने को कहता है। डैन को एक विजन आता है जिसमें वो अपने डैड को किसी का गला दबाते हुए देखती है और ये एपिसोड यही खत्म हो जाता है। जब जुहुन ने डैन और जेन को उस लड़की के बारे में बताया था कि उस गायब हुई लड़की को सांगू ने मारा है, तब जेन और डैन ने जुहुन के कपड़ों पर लगे खून को इंस्पेक्ट किया था, जिससे उन्हें पता लगा कि उस लड़की को चाकू सांगू ने नहीं जुहुन ने मारा था। इसीलिए डैन और जेन जुहुन से असलियत पूछ रहे थे। जुहुन से पूछते वक्त डैन को विजन आया था कि सांगू जुहुन की बताई जगह पर नहीं बल्कि उस गायब हुई लड़की के घर पर होगा। इसीलिए डैन उस लड़की के घर गई थी। डैन ने जेन को इस बारे में नहीं बताया था क्योंकि उसे पता था कि जेन को इससे खतरा हो सकता है। सांगू डैन का दोस्त था, इसीलिए वो उसे बेओल कह रहा था। सांगू डैन और उसके एक और फ्रेंड ने कहा था कि वो कभी एक दूसरे को नहीं भूलेंगे, पर डैन सांगू को भूल गई थी और सांगू को मारा भी गया था और सांगू इन सब का बदला लेना चाहता था। सांगू ने जेन की बहन को बिना किसी वजह के मार दिया था। उस गायब हुई लड़की को जुहुन ने चाकू मारा था, पर उस लड़की ने सांगू पर इल्जाम लगाया क्योंकि जुहुन के डैड ने उस लड़की के कर्ज के पैसे चुका दिए थे और उस लड़की का खर्चा भी वही उठा रहे थे। डैन ने जेन से कहा था कि वो चिट वाली लड़की डैन नहीं है, पर वो डैन जैसी दिखती है। जेन ने डैन के बचपन के बारे में पता लगाया था, जिसे जेन को डैन का एक और नाम पता चला था जो था होयून, और ये लोग होयून के बारे में पता लगाने गए थे। उस लेडी ने डैन को बताया था कि उन लोगों को पनिशमेंट मिलनी चाहिए। ये डैन ने उस लेडी के बेटे को बताया था, इसीलिए उस लेडी के बेटे ने डैन को और जेन को वहां से चले जाने को कहा था। वो चिट वाली लड़की डैन ही थी, पर डैन ने जब अपने डैड से इस बारे में पूछा था तब डैन के डैड ने कहा था कि डैन के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इसीलिए डैन ने जेन से कहा था कि वो चिट वाली लड़की वो नहीं है बल्कि उसके जैसी दिखने वाली लड़की है। आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगा प्लीज मुझे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मैं मिलती हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए सेफ रहिए, एंजॉय करिए एंड Borahae।